Now once again, welcome back to AVS English Zone. Last time I have told you about synthesis and the first part, present participle. Now today I am going to discuss the second part is past participle. पहले आपको पार्ट में मैंने आपको बताया था कि Past Participle आज मैं डिस्कस करूंगा, और पहले जो टॉपिक था मेरा प्रेजेंट पार्टिसिपल उसके बारे में डिस्कस किया जा चुका है। और प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज करके हमने ये जान चुके हैं हम सभी लोग ये combination of the simple sentences into one simple sentence, यानी सिंपल सेंटेंसेस की मदद से कैसे हम कई सिंपल सेंटेंस को मिलाकर एक सिंपल सेंटेंस बनाते हैं, इसके बारे में डिस्कस किया जा चुका है। आज जो दूसरा टॉपिक मेरा है उसी के बारे में है कि Past Participle का यूज करके, क्योंकि आपको पता है कि पार्टिसिपल तीन टाइप के होते हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल, Past Participle और तीसरा परफेक्ट पार्टिसिपल। तो मैंने प्रेजेंट पार्टिसिपल को कवर किया है। अगर आपने अभी तक नहीं वीडियो देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर पूरे वीडियो को देख सकते हैं, वहां से पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। और आज जो नया टॉपिक मेरा है वो सेकंड पार्ट है Past Participle. अब आपके मन में एक डाउट हो रहा होगा कि Past Participle होता क्या है। सबसे पहले समझ लीजिएगा कि जो Past Participle होता है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, एंड नाउ कहीं ना कहीं ये एडजेक्टिव का भी मेंशन करता है, यानी जो थर्ड फॉर्म होती है वो कहीं ना कहीं ये भी मेंशन कराएगा कि वो एडजेक्टिव ही है। और एडजेक्टिव क्या होता है कि जो नाउन प्रोनाउन के बारे में एनालिसिस करे, बताता है, उसे एडजेक्टिव कहते हैं। चलिए without wasting time let's start our topic. क्या कह रहा है रूल्स, क्या कह रहा है कि जो सेंटेंस मेरा फर्स्ट होगा, यानी सेंटेंस एक नहीं, दो नहीं, दो से अधिक भी हो सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि जो मेरा सेंटेंस फर्स्ट होगा उसका जो ऑब्जेक्ट होगा और सेंटेंस मेरा जो सेंटेंस सेकंड होगा उसका जो सब्जेक्ट होगा, गौर करेंगे, यानी मेरा सेंटेंस फर्स्ट का जो ऑब्जेक्ट है वह भी सेंटेंस फर्स्ट में जो आपका सेंटेंस फर्स्ट का ऑब्जेक्ट होगा वो सेंटेंस सेकंड में क्या बन जाता है, मेरा सब्जेक्ट बन जाता है। एक बार और रिपीट कर दूं मैं आपको कि मेरा जो सेंटेंस फर्स्ट का जो ऑब्जेक्ट होगा वो दूसरे वाले सेंटेंस में सब्जेक्ट बन जाता है, लेकिन जो दूसरा सेंटेंस होगा वो हमेशा पैसिव वॉइस में दिखेगा। आई होप आपको क्लियर होगा। एक बार रिपीट और कर लेते हैं। यानी मेरा जो सेंटेंस फर्स्ट होगा उसमें जो ऑब्जेक्ट आया रहेगा वो सेंटेंस जो दूसरा आपको दिखाई देगा उसका यही ऑब्जेक्ट उसमें क्या दिखाई देगा, सब्जेक्ट दिखाई देगा, लेकिन यह जो सेंटेंस दिखाई देगा आपको वह पैसिव वॉइस में दिखाई देगा। जब ऐसी कंडीशन आपको दिखाई देगा तब भी हमको क्या यूज करना है, Past Participle का यूज करना है। अब यहाँ प्रेजेंट पार्टिसिपल नहीं चलेगा। क्लियर है? देखते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं कि I saw snake it was wounded. तो सबसे पहले कर रहे हैं क्या, आई सा, ठीक है, आई सा। अब देखना ये है कि I saw a snake it was wounded, यानी कहने मतलब ये है कि ये जो आपका ऑब्जेक्ट है ये दूसरे सेंटेंस में क्या बना हुआ है, सब्जेक्ट बना हुआ है। आप देख सकते हैं इट किसके लिए आया है, स्नेक के लिए आया है। क्लियर है? तो ऐसा क्या, अब इस वुंडेड को, यानी आपको सबको पता है कि जो एडजेक्टिव होता है वो नाउन और प्रोनाउन के बारे में बताएगा। तो अगर हम स्नेक यहाँ लिखते हैं और यहाँ वुंडेड लिखते हैं तो ये बताइए क्या इस वुंडेड ने इस सब्जेक्ट का यानी इस नाउन की विशेषता बताई? नहीं बताया। इसलिए हमेशा जो है इस पार्ट पार्टिसिपल वाले यानी वर्ब के थर्ड फॉर्म को ऑब्जेक्ट के पहले, यानी जो सब्जेक्ट इसका ऑब्जेक्ट दिखाई दे रहा है आपको, इसके पहले रखेंगे। मतलब ये है वुंडेड पहले नहीं रहेगा, पहले आप वुंडेड को पहले लिख लेंगे एंड देन क्या यूज करेंगे, स्नेक। आप समझ सकते हैं कि ये नाउन के पहले हमने एडजेक्टिव का यूज कर दिया है। ठीक है, W O U N D. Clear? I hope समझ में आ गया। दूसरा चीज देखते हैं हम लोग, देखा कि this is a rose it is fade, ध्यान रखेंगे। अब इसमें जो मेरा ऑब्जेक्ट आया है दूसरे सेंटेंस में क्या दिखाई दे रहा है, सब्जेक्ट बन गया। क्लियर है? और इसमें आप देख सकते हैं इज फेडेड लिखा हुआ है, यानी ये अभी आपका वुंडेड लिखा हुआ था और यहाँ फेडेड लिखा हुआ है। तो मैंने क्या कहा था कि जो पहले सेंटेंस का ऑब्जेक्ट होता है दूसरे सेंटेंस में क्या बन जाता है, सब्जेक्ट बन जाता है, लेकिन वह सेंटेंस मेरा किसमें दिखाई देगा, पैसिव वॉइस में दिखाई देगा। क्लियर? सेम यही कंडीशन यहाँ पे भी था। आप ये देख सकते हैं कि पहले सेंटेंस में जो मेरा ऑब्जेक्ट है वो दूसरे सेंटेंस में क्या दिखाई दे रहा है, मेरा सब्जेक्ट दिखाई दे रहा है। और यह सेंटेंस मेरा किस रूप में है, पैसिव वॉइस में। आप हमको ये पता है कहीं इज एम आर के बाद थर्ड फॉर्म होता है? नहीं होता है। होता है तब तो जब वो पैसिव वॉइस में होता है, क्योंकि ये ऑलरेडी जो मेरा जो चेंज किया गया वो पैसिव वॉइस में है। अगर मेरा सेंटेंस का जो पहले सेंटेंस का ऑब्जेक्ट होगा दूसरे में उसका सब्जेक्ट होगा, लेकिन वह सेंटेंस मेरा अगर पैसिव वॉइस में होगा तब हम Past Participle का यूज करेंगे। क्लियर है? इसको क्या बनाएंगे, दिस इज, बोलिए, this is a faded, F A D E D, a faded rose, ऐसे बना दिया। ये हो गया आपका सिंथेसिस करना। किसकी मदद से, Past Participle का यूज करके दिए गए सिंपल सेंटेंसेस को हमने क्या बना दिया, एक सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट कर दिया। So today the Past Participle is completed and now I will come back shortly with perfect participle लेकर। Thank you for watching AVS English Zone.